दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे Zerodha kite एप्लीकेशन में प्राइस अलर्ट किस तरीके से लगाना होता है। कभी कभी होता है दोस्तों कि हम ब्रेकआउट ढूंढते हैं, लेकिन जब वो ब्रेकआउट हो जाता है तो हमें पता नहीं चलता, क्योंकि हम सारे स्टॉक एक साथ ट्रैक नहीं कर सकते। तो इस वक्त में आप क्या कर सकते हो, किसी भी स्टॉक के ऊपर प्राइस अलर्ट लगा सकते हो, ताकि जो भी प्राइस आप ब्रेकआउट के लिए देख रहे हो वो प्राइस आने पे आपको नोटिफिकेशन आ जाए और तुरंत जाके वो स्टॉक आप बाय कर ले। किस तरीके से लगाना है उसके लिए सबसे पहले तो वॉच लिस्ट में जाना होगा। जो भी स्टॉक के ऊपर आपको प्राइस अलर्ट लगाना है वो स्टॉक को सिलेक्ट करना है। जैसे मुझे बजाज फिनसर्व पे स्ट्राइक प्राइस अलर्ट लगाना है तो बजाज फिनसर्व मैंने सिलेक्ट कर लिया। तो यहाँ पे आपको क्रिएट अलर्ट का एक ऑप्शन मिल जाता है, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो एक विंडो ओपन हो जाती है आपके सामने। यहाँ पे आपको अलर्ट का नाम देना है, आप स्टॉक के नाम के ऊपर दे सकते हो, जो भी पैटर्न आपने ढूंढा है उसके ऊपर देख सकते हो, ब्रेकआउट बोल सकते हो, ब्रेकडाउन बोल सकते हो, जो भी नाम देना है वो आपके ऊपर डिपेंड है। मैं फिलहाल इसको ए बी सी डी नाम दे देता हूँ, ऐसा कोई ये नहीं है कि यही नाम होना चाहिए। तो उसके बाद आपको यहाँ पे प्रॉपर्टी सिलेक्ट करनी है, घर वाली प्रॉपर्टी नहीं, यहाँ पे प्रॉपर्टी सिलेक्ट करनी है। किस तरीके से, तो ये डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शन आपको मिल जाता है। आपको लास्ट ट्रेडेड प्राइस के ऊपर प्राइस अलर्ट लगाना है, हाई प्राइस हाई प्राइस के ऊपर लगाना है, लो प्राइस के ऊपर लगाना है, close price, day change, day change percentage, open interest, total sale quantity, average trade price, जो भी आपको सिलेक्ट करना है आप सिलेक्ट कर सकते हो। आपका जिस तरीके का मन है उस तरीके का आप यहाँ पे ट्रेड अलर्ट लगा सकते हैं, प्राइस अलर्ट लगा सकते हैं। हम नॉर्मली लास्ट ट्रेडेड प्राइस के ऊपर लगाते हैं कि लास्ट ट्रेडेड प्राइस अगर ऊपर चली जाएगी तो हमें बाय करना है। नाम हमने यहाँ पे लिख दिया है बजाज फिनसर्व। अब यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है ग्रेटर देन इक्वल टू होना चाहिए, ग्रेटर देन होना चाहिए सिर्फ, लेस देन और इक्वल टू होना चाहिए, लेस देन होना चाहिए या सिर्फ इक्वल टू, उस प्राइस के इक्वल टू आ जाए प्राइस तो आपका अलर्ट आपको होना मिल जाना चाहिए। ये डिसाइड करना है। हम normally greater than equal to select करेंगे। अब यहाँ पे आप इंस्ट्रूमेंट भी सिलेक्ट कर सकते हो अलग, और वैल्यू भी सिलेक्ट कर सकते हो। अब इंस्ट्रूमेंट सिलेक्ट करोगे तो फिर से एक बार प्रॉपर्टी सिलेक्ट करनी पड़ेगी, फिर स्टॉक सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो ये आप कंपेयर कर सकते हो कि भाई ये स्टॉक से ये स्टॉक बढ़ जाए तो हम यहाँ पे जो है वो बाइंग का मुझे अलर्ट होना चाहिए। तो ये आपके ऊपर डिपेंड है। हम यहाँ पे वैल्यू सिलेक्ट करेंगे, आप वैल्यू भी रख सकते हो और परसेंटेज भी रख सकते हो। एक परसेंट ऊपर जाएगा तो मुझे बाय करना है, दो परसेंट ऊपर जाएगा तो बाय करना है, एक परसेंट नीचे आएगा तो बाय करना है, वो आपके ऊपर डिपेंड है। अब मैं यहाँ पे लगा देता हूँ अलर्ट सोलह बारह का, ताकि आपको पता चले कि अलर्ट किस तरीके से आता है। तो क्रिएट हम करेंगे। क्रिएट करने के बाद अलर्ट हमारा क्रिएट हो गया है और हम ऑर्डर्स में या फिर टूल्स में, सॉरी ऑर्डर्स में नहीं जाना होता है, टूल्स में जाना होता है। टूल्स में जाने के बाद यहाँ पे अलर्ट आपको दिखाई दे रहा है। इसके ऊपर आप देख रहे हो कि ए बी सी डी जो हमने अलर्ट क्रिएट किया था कि जो बजाज फिनसर्व का स्टॉक है सोलह बारह पे आ जाएगा तो हमें नोटिफिकेशन आना जाना चाहिए। अनेबल है अलर्ट आपका, अलर्ट के ऊपर आप क्लिक करोगे तो इसे डिसेबल कर सकते हो, एडिट कर सकते हो, और कितनी बार ट्रिगर हो गया है ये भी यहाँ पे आता है। अभी तक ट्रिगर नहीं हुआ है इसकी वजह से जीरो दिखाई दे रहा है। और ट्रिगर हिस्ट्री भी आप देख सकते हो। ट्रिगर हिस्ट्री क्या है कि लास्ट ट्रेडेड प्राइस अभी यहाँ पे आया था। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों कि सोलह बारह आके फिर से चला गया है, इसीलिए आप अगर पीछे जाके देखोगे तो यहाँ पे ट्रिगर वन टाइम हो गया है। अब नोटिफिकेशन मैंने बंद करके रखे थे, इसकी वजह से यहाँ पे नोटिफिकेशन नहीं आया, लेकिन जैसे ही आपका ये अनेबल का जो है वो ट्रिगर हो जाता है प्राइस, तो आपको आपके मोबाइल के ऊपर या फिर टैब जो भी आप यूज़ कर रहे हो उसके ऊपर एक नोटिफिकेशन आता है, अगर आपने नोटिफिकेशन ऑन रखा है, या फिर आपको ईमेल आ जाता है कि आपका ट्रिगर जो है प्राइस आ गया है, प्राइस अलर्ट ट्रिगर हो गया है। फिलहाल हम चलते हैं फिर से वॉच लिस्ट पे, और वॉच लिस्ट पे हम देखते हैं कि अभी तक ये फिर से नीचे आ गया है। तो दूसरी बार अगर ट्रिगर होना होगा तो ये सोलह बारह पे आएगा तो ट्रिगर हो जाएगा। तो फिलहाल तो अभी दूसरी बार ट्रिगर नहीं हुआ है, इसकी वजह से एक ही यहाँ पे टाइम ट्रिगर हुआ हुआ दिखाई दे रहा है। इसको हम एडिट भी कर सकते हैं, एडिट करके हम अगर इसको ग्यारह कर देते हैं तो ये चेंज हो जाएगा, और चेंज होने के बाद हम अगर ग्यारह प्राइस आ जाती है इसकी तो ये ट्रिगर हो जाएगा। तो ट्रिगर किस तरीके से आता है ये दिखाने के लिए मैं थोड़ा सा और भी उसे मॉडिफाई करता हूँ, एडिट करता हूँ और आपको दिखाता हूँ टेन पॉइंट फिफ्टीन पे किस तरीके से ये ट्रिगर हमें मिल जाता है। तो फिलहाल तो मार्केट चल रहा है टेन थर्टी पे, nine fifty, nine fifty, nine seventy five. तो वेट करते हैं, अगर ट्रिगर आता है तो मैं आपको नोटिफिकेशन दिखा देता हूँ। थोड़ा वेट करते हैं और दिखा देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आपकी प्राइस आके नीचे चला गया है और टूल्स में हम जाके देखेंगे तो ऑटोमेटिकली ये डिसेबल हो गया है और इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं टू टाइम्स यहाँ पे हमारा जो प्राइस अलर्ट है वो ट्रिगर हो गया है। ट्रिगर हिस्ट्री देखेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सोलह दस पॉइंट पचास आपका बजाज फिनसर्व का अलर्ट जो है वो ट्रिगर हो गया है। तो इस तरीके से आपका जो भी अलर्ट है आप लगा सकते हो, डिलीट करना है तो डिलीट कर सकते हो, यहाँ पे डिलीट अलर्ट का भी ऑप्शन मिल जाता है। और इस तरीके से आपका जो भी ब्रेकआउट आएगा उसे आप टाइमली कैच कर सकते हो प्राइस अलर्ट लगा के। I hope आपको ये वीडियो काफ़ी काम का लगा होगा। आपके जो भी डाउट्स है वो आप कमेंट में पूछ सकते हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर देना। धन्यवाद।